हेलो दोस्तों, koodkala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप देख रहे हैं koodkala की janmashtami सीरीज़ और आज मैं लाई हूं आपके लिए द्रौपदी चीर हरण वाली झांकी। जी हाँ, इसकी रिक्वेस्ट मेरे पास कई बार आ चुकी थी और बनाने में मुझे काफ़ी देर हो गई, उसके लिए सॉरी, क्योंकि मेरी बीच बीच में तबीयत काफ़ी ख़राब रही इस बार। तो यहाँ पर देखिए मैंने काफ़ी सस्ती वाली जो है डॉल्स ले ली हैं, तो ये काफ़ी लंबी थी तो इसलिए मैंने इनकी जो नीचे की लेग्स है ना उनको कट करके इनको थोड़ा सा छोटा कर लिया है और कपड़े तो इनके बस ऐसे ही होते हैं तो उनको कट करके निकाल दिया है। तीन डॉल मैंने बिल्कुल सेम ले ली हैं, तो एक को हम बनाएंगे कृष्ण जी, उसके ऊपर मैंने वाइट में ब्लू कलर मिला के पेंट कर दिया है। दूसरा हम बनाएंगे दुशासन, तो उसके अंदर मैंने वाइट और ब्राउन कलर मिक्स करके पेंट किया है। और तीसरी हम बनाएंगे द्रौपदी। तो ये देखिए पहले हम कृष्ण जी की धोती और पटका बना रहे हैं, तो यहाँ पर हमने येलो कलर की धोती पर लेस लगा ली है और रेड कलर का जो है हम उनका पटका बनाएंगे। तो देखिए धोती को बस हमें इस तरीके से कमर से उनकी चिपकाते जाना है। पहले हम फ्रंट में थोड़ी सी प्लीट्स देंगे और उसके बाद बैक साइड में इस तरीके से ले आएंगे। फिर फ्रंट में लाते हुए जो आगे का हिस्सा है उसको दोनों लेग्स के बीच में से पीछे ले जाएंगे। इस तरीके की कृष्ण जी की धोती मैंने आपको पहले भी बहुत बार वीडियोस में बताई है, तो इस वाले वीडियो में मैं सिर्फ आपको एक बार ये धोती बता रही हूँ कि किस तरीके से बनानी है। दुशासन की धोती आपको इसी तरीके से सेम बांधनी है। अब ये देखिए हमने जो पटका बनाया था उसको हमने इस तरीके से जैकेट के तरीके से इनके कंधे पर डाल दिया है और आगे इसको इस तरीके से ग्लू से हम चिपका देंगे और इसको थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो कोई जैसे laddu gopal जी की मालाएं वगैरह होती हैं वो आप पहनाकर इनको डेकोरेट कर सकते हैं, या फिर कुंदन से आप खुद भी ज्वेलरी बना सकते हैं। कमर पर हम बांध देंगे इनके एक लेस। अब बनाएंगे हम इनके बाल। तो बाल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने काले रंग का जो है वो थ्रेड लिया है और उसको एक गत्ते पर बहुत सारा लपेट लिया है। उसको देखिए बीच में हम इस तरीके से नॉट लगा लेंगे और उसके बाद हम इसको दो पीस कट करके निकालेंगे। देखिए जैसे यहाँ से कट कर दिया और ऊपर से कट कर दिया, तो ये हमारे पास दो पीस आ गए। तो इनको हम बालों की जगह इस तरीके से चिपकाएंगे। तो इसी तरीके से आप द्रौपदी के, दुशासन के जो है बाल बना सकते हैं। क्योंकि मैं हर एक के अगर बताऊंगी तो फिर वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ऑलरेडी लंबी वीडियो है, तो इसलिए मैं जो चीज़ें एक जगह बताई जा सकती हैं वो एक जगह ही आपको बता रही हूँ। अब बनाएंगे हम कृष्ण जी की पगड़ी। तो उसके लिए यहाँ पर हमने सेम धोती वाला कपड़ा ले लिया है और उसको इस तरीके से साइड से थोड़ा फोल्ड कर देंगे ताकि जो किनारे हैं वो थोड़े से फिनिश्ड दिखाई दें, ऐसे गंदे से ना दिखाई दें। उसके बाद हम इनको जो है पगड़ी की तरह इनके सिर पर लपेटेंगे। तो ये आपको लपेटते लपेटते खुद ही आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से आपकी पगड़ी की शेप आ रही है। तो उस तरीके से ही लपेट कर पहले आप देख लें और उसके बाद जब आपको लगे कि हाँ अब आपकी पगड़ी की शेप जो है बिल्कुल सही आ गई है, तो वहाँ से फिर आप ग्लू लगाकर अपनी पगड़ी को सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमने डायरेक्ट ही जो है इनके आ, सिर पर पगड़ी लगा दी है और थोड़े से कुंदन वगैरह चिपका दिए हैं, जिससे अच्छा सा पगड़ी का जो है लुक आ गया है। एक छोटा सा मुकुट भी लगा दिया है और पीछे लगा देंगे हम मोरपंख। तो इस तरीके से हमारे जो कृष्ण जी हैं ना वो पूरे के पूरे तैयार हो जाएंगे। अब कर लेते हैं दुशासन को तैयार। तो दुशासन को तैयार करने के लिए यहाँ पर हमने एक चमक धमक वाला जो है फैब्रिक ले लिया है और उसका जो है ना ब्लाउज जैसा कट कर लिया है। तो एक तरफ से तो उसको खोल लिया है और एक तरफ से उसको पूरा बंद रख लिया है और उसके चारों तरफ हम जो है लेस को लगा देंगे। तो ये एक तरीके से जैकेट जैसा हमारा बन जाएगा और पहनाने में भी ईजी होगा और फिर हम इसको चिपका कर पहना सकते हैं। धोती बनाने के लिए सेम हम वही कपड़ा लेंगे और उसके ऊपर लेस लगाएंगे और जैसे हमने कृष्ण जी की धोती को चिपका कर पहनाया था वैसे ही हम दुशासन की धोती को भी चिपका कर पहना देंगे। और अब हमने ऊपर से जैकेट को भी पहनाकर चिपका दिया है। तो इस तरीके से हमारे दुशासन के जो कपड़े हैं वो भी रेडी हो गए हैं। बीच बीच में दोस्तों मैंने इनकी आईज़ पर है ना वाइट कलर का जो है कलर कर दिया था ताकि बाद में टाइम ना लगे। इसका मुकुट बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ग्लिटर शीट का यूज़ किया है और उसके ऊपर एक मेटल का जो है मुकुट चिपका दिया है। ये काफ़ी सस्ते आते हैं और एकदम से लुक जो है ना इनका बहुत बढ़िया लगने लगता है। तो मैंने सोचा क्यों ना यहाँ पर इसी का यूज़ किया जाए। अब बनाते हैं हम अपनी द्रौपदी जी। तो द्रौपदी जी के लिए हम उनको साड़ी पहनाएंगे वैसे तो, लेकिन हम जो उनका नीचे का अंडर स्कर्ट जो बना रहे हैं ना वो यहाँ पर हम ये ब्रोकेड की बना रहे हैं, उसके ऊपर हम नेट की साड़ी बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए सिलाई कर ली है हमने इसको अच्छे से प्लीट्स लगाकर और उसके ऊपर एक बेल्ट बना ली है और इसको हम द्रौपदी जी को इस तरीके से लहंगे की जगह यहाँ पर पहना देंगे और इसके ऊपर हम फिर उनका ब्लाउज़ बनाएंगे और साथ में बनाएंगे हम नेट की साड़ी। तो यहाँ पर इसको चिपका देना है। तो ये देखिए लेंथ वगैरह आप बिल्कुल देख के मेज़रमेंट करके आप इस तरीके से बना सकते हैं। ब्लाउज़ बनाने के लिए हमने सिंपल एक स्क्वायर कपड़ा कट कर लिया है, थोड़ा सा आस्तीनों के लिए वहाँ पर एक्स्ट्रा कट कर लिया है और फिर हम इसको सब जगह से चिपका कर अपनी द्रौपदी जी का जो ब्लाउज़ है ना वो इसको बहुत ही आसानी से इस तरीके से तैयार कर सकते हैं। इसमें हमने लेसेस वगैरह भी नहीं लगाई हैं क्योंकि इनको हम यहीं पर ज्वेलरी वगैरह पहनाएंगे तो उससे जो है ज़्यादा जो है दिखाई नहीं देगा कुछ। अब यहाँ पर ये नेट का हमने फैब्रिक लिया है तो इस पर हमने अपनी जो लेस है उसको लगा लिया है और बीच में हम साड़ी वाली प्लीट्स जो है उस, उसको यहाँ पर बना देंगे। तो यहाँ पर इन साड़ी की प्लीट्स को हम इस तरीके से चिपका देंगे और उसके बाद हम अपनी साड़ी को द्रौपदी जी के ऊपर रैप करना शुरू करेंगे।
तो देखिए, अच्छा साड़ी का जो पल्ला लेना है ना वो हमें थोड़ा लंबा लेना है, क्योंकि एक तरफ से तो वो दुशासन के हाथ में रहेगा, मतलब दुशासन जी जो खींचते हैं, चीरहरण करते हैं द्रौपदी का, और दूसरी तरफ से हमें एक और अलग से पल्ला बनाना पड़ेगा जो कृष्ण भगवान जो हैं द्रौपदी जी की मदद करने के लिए जो अपने हाथ से उनका चीर जो बढ़ाते हैं, तो वो हम एक अलग से तैयार करेंगे। तो इस तरीके से ये पूरा सीन मैंने बहुत सोचा कि किस तरीके से हम इसको बना सकते हैं, किस तरीके से ये पूरा एग्जीक्यूट होगा। तो जितना मुझे समझ में आया मैंने उसके अकॉर्डिंग ये पूरा का पूरा जो झांकी है उसको क्रिएट करने की कोशिश की है। आपको मेरा ये प्रयास कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब हम बना लेते हैं अपनी द्रौपदी जी की थोड़ी सी ज्वेलरी। तो आप चाहें तो आपके पास बनी हुई रखी हो तो आप वो भी पहना सकते हैं, या फिर बॉल चेन वगैरह से इस तरीके से आप साथ के साथ बना भी सकते हैं। और बालों को आपको बिल्कुल उसी तरीके से बनाना है जैसे हमने धागे को गत्ते पर लपेट कर बाल बनाए थे, बिल्कुल उसी तरीके से बाल बनाकर आप द्रौपदी जी के लंबे बाल, खुले बाल बना सकते हैं। तो देखिए इतना हमने अपनी जो द्रौपदी है उसको तैयार कर लिया है। फ्रंट में मुझे थोड़ा सा कम लग रहे थे बाल इनके, तो मैंने यहाँ पर जो है ब्लैक मार्कर से थोड़े से इनको आगे की तरफ बालों को बना दिया है। और आईज़ को मैं यहाँ पर परमानेंट ब्लैक मार्कर जो होता है पतले वाला, उससे मैं यहाँ पर इनकी आईज़ बना रही हूँ। और जो द्रौपदी जी हैं उनकी आईज़ मैं यहाँ पर बंद हुई हुई दिखा रही हूँ, क्योंकि वो इतने दुख में हैं इस वक्त और भगवान कृष्ण को याद कर रही हैं, तो दुख में इंसान की आंखें अपने आप ही बंद हो जाती हैं। तो यही सोचकर मैंने यहाँ पर उनकी आंखें जो हैं बंद रखी हैं। और होठों पर हल्की सी हम रेड कलर की लाली दे देंगे, बिंदी लगा देंगे एक, और उसके बाद उनके बालों के आगे भी थोड़ा सा श्रृंगार कर देंगे। तो यहाँ पर बॉल चेन से आप इस तरीके से श्रृंगार कर सकते हैं। तो ये आप पर डिपेंड करता है टोटल कि आप अपने द्रौपदी, कृष्ण और दुशासन को कितना तैयार करना चाहते हैं। और ये देखिए, ये मैं जो दूसरा आपको पल्ला बता रही थी तो उसको भी हम इस तरीके से तैयार कर लेंगे। नेट का ही हमने सेम वही वाली नेट ले ली है। और यहाँ पर अब हम अपने कृष्ण जी की भी आईज़ वगैरह को थोड़ा सा अच्छे से बना लेते हैं। तो ये सब काम मैं जो है परमानेंट मार्कर से पतले वाले से कर रही हूँ। और यहाँ पर बीच में हम उनकी आंखों की थोड़ी-थोड़ी पुतलियाँ बना देंगे, आईब्रोज बना देंगे, आंखों के नीचे हल्के हल्के से आई लैशेज निकाले हुए दिखा देंगे, थोड़ा सा उनके होठों पर लाली लगा देंगे और एक यू शेप का जो है उनके तिलक लगा देंगे। तो इस तरीके से हमारे कृष्ण जी तैयार हो गए। अब हम इनको किस तरीके से स्टैंड करेंगे वो भी देख लेते हैं। तो कृष्ण जी को थोड़ा सा ऊंचाई पर मुझे स्टैंड करना था, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक डब्बे का ढक्कन ले लिया और उसके ऊपर मैंने जो है थर्माकोल पर ग्रीन कलर का जो है शीट लगाकर उसको भी यहाँ पर चिपका दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है पिंक कलर का चार्ट पेपर और यहाँ पर हम काटेंगे थोड़ी सी पत्तियाँ। तो हम यहाँ पर बेसिकली ये कमल के फूल जैसा एक सिंहासन जो है वो तैयार कर रहे हैं। पहले मैंने सोचा था कि इसमें दोनों तरफ से पत्तियाँ निकल जाएंगी, पर जल्दबाजी में ना सारे काम इतने गड़बड़ होते हैं। खैर मतलब इसमें से एक एक ही पत्तियाँ निकली थी। तो इस तरीके से आपको फोल्ड करके पत्तियाँ निकाल लेनी है एक साथ।
जितनी ज़्यादा आप निकाल सकें, जितना बड़ा आपको अपने कृष्ण जी का सिंहासन बनाना है उसके अकॉर्डिंग। और हल्का सा इनको साइड से इस तरीके से कर्व कर देंगे और उसके बाद अपने इस बॉक्स पर चारों तरफ पत्तियों को इस तरीके से लगाकर एक कमल के फूल जैसा जो है ना सिंहासन हम तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये जो द्रौपदी चीर हरण का सीन बनाया है तो इसमें मैंने बाकी और किसी चीज़ को नहीं दिखाया है, सिर्फ कृष्ण जी, द्रौपदी और दुशासन को ही दिखाया है, क्योंकि बाकी सब चीज़ें बनाने में तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता, तो फिर मैं janmashtami की और सारी वीडियोस नहीं बना सकती थी। तो इसलिए मैंने सोचा कि हमें तो एक सिंबॉलिक रूप से जो है ये चीज़ दिखानी है, तो मैंने जो है इसलिए यहाँ पर इस तरीके से इस झांकी को क्रिएट किया है। अब यहाँ पर देखिए ऊपर क्योंकि हमने थर्माकोल लगाया है तो उसमें हमने हल्का हल्का सा जो है होल बना लिए और उसके अंदर हम अपने कृष्ण जी के पैरों को अच्छे से फंसाकर वहाँ पर ग्लू से उसको चिपका दिया है। ऐसे ही हम अपनी द्रौपदी को भी यहाँ पर इस तरीके से ठीक से स्टैंड करा लेंगे और ऐसे ही हमें दुशासन को भी स्टैंड कराना है। तो दुशासन को स्टैंड कराने के लिए मैंने यहाँ पर गोल्डन कलर का एक स्टैंड सा बना लिया है और इसके अंदर भी हम इस तरीके से होल बना लेंगे और फिर यहाँ पर हम अपने दुशासन के पैरों को अच्छे से फंसाकर और उसके ऊपर ग्लू लगाकर उसको यहाँ पर स्टैंड कर देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप ये झांकी क्रिएट कर सकते हैं। आप चाहें तो पांचों पांडव और और भी लोगों को दिखा सकते हैं, बना सकते हैं, पर वो टाइम के अकॉर्डिंग ही चीज़ें बनती हैं। तो मैंने यहाँ पर इससे ज़्यादा नहीं किया है कुछ। और दुशासन की हाँ मैं मूछें बनाना भूल गई थी पहले, तो मूछें ज़रूर बना लीजिएगा दुशासन की। तो अब देखिए चलते हैं, इसका बैकड्रॉप बनाने का भी देखिए मुझे टाइम नहीं मिला। जो पिछली बार मैंने बैकड्रॉप यूज़ किया था उसी को मैंने अब की बार हॉरिजॉन्टली रख लिया है और यहाँ पर द्रौपदी को खड़ा किया है। दुशासन के हाथ में उनकी साड़ी का एक तरफ का पल्ला दे दिया है और दूसरा जो हमने एक पल्ला बनाया था ना उसको द्रौपदी के साड़ी से चिपका दिया है और उसका एक सिरा कृष्ण भगवान के हाथ में जो है दे दिया है। और इसके पीछे अब मैं घूमने वाली एक लाइट लगा दूंगी, तो इससे ना बहुत ही सुंदर सा एक इफेक्ट आ रहा था। तो देखिए अब आप इस झांकी को आनंद लें।
यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम् धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये द्रौपदी चीरहरण की झांकी? अगर आपको मेरा ये प्रयास पसंद आया हो तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर लें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नया आइडिया के साथ, तब तक के लिए बाय।